सुपेरे बच्चेव, मैं अमन प्रीत्स होता, आज दानूपणा मांगा जमात छेमी दा पाठ चौदा पाणी बच्चेव कुर्णानक देव जी ने 500 साल पहला उचार्या सी पवन गुरू पाणी पिता उना पाणी दे महत्व नू देख देयां पिता दे वरबर दा दरजा दता सी पाणी विना जीवन वारे कलपना करना वी अउखा है अज जदों विग्यानी तरती तों वाहर ले ग्रहयां ते जीवन वारे जानन ले उच्छुटा विखौंदे हन तब पहला पानी दी ही पाल करके अंदाज्जा लगाया जन्दा है सारे जीब जन्तुआं ते वनस्पती दे जिऊदे रहन लेई पानी बहुत ही जिरूरी है आओ पहला पानी दे सोम्या वरे जानी बच्चो पित्वी दा दो तेहाई हिस्सा पानी है इस पानी दा ज्यादा पाग समुन्दरा से महा सागरा विच है समुन्दर दा पानी खारा हुंदा है क्योंकि इस विच लून कुड़े हुए हुंदे है तो उसी आम सोन दे हैं कि जो असी खान वाला नमक कर दे विच यूज़ कर दे हैं उस मुंदर दे पानी तो ही प्रापत कीता जंदा है। सुमुंदरी पानी दे खारा होन कारण ये पानी खेती उद्योगां जाकरां विच सिद्धे तौरते नहीं वर्तिया जा सकदा। दूसरा है स्तही पानी इस दा आर्थ है तर्ती दी सता दे उपर वगनबाला पानी जिन्वसी आम देख देयां। नदियां, दर्या, चीलां, ते चरने पानी दे महतपुर्ण सुम्मे हन। इनानू ताजे पानी दे सुम्मे भी केह जंदा है। इस पानी नू खेती बाड़ी ते पीन लेई वर्तिया जंदा है। अगला है पुम्मी हेठला पानी जहां इसनू असी पुम्मी गत पानी दे नाम नालवी जान गें। ये पानी पुम्मी दे हेठा होन कारण असी सिद्धे तोर ते इसनू नहीं देख सकते। पुम्मी गत पानी करेलू अपयोग लेई, पीन लेई, उध्योगा विच वर्तो लेई, ते खेती बाड़ी लेई, बहत पूरण सोमा है। जदो मी पेंदा है, तक काफी मतरा विच पानी पुमी विच रस जन्दा है, ते हीठा चला जन्दा है, ये तर्ती हेठले पानी विच मिल जन्दा है। पच्चे असी जान देया कि पानी साधेले ये बहुत महत्व पूरण है, असी देखिया कि पानी दे सोमे केडे केडे हैं, फून असी जानिये कि असी पानी प्रापत कित्थों कर देयां। करा विच असी खूँ नलके टूटी जान समर्सीवल मोटरावाले ट्यूबला राही पानी प्रापत करते हैं। तुसी अपने करा दे विच दिखो कि तुआडे कार पानी कित्थों आरया है। किसे समें खू नलके ही तरती हेठ ले पाणी प्रापत करन वाले बहत्तपूरण साधन हुंदेशन पर पाणी दी ज्यादा वर्तो कारण पाणी दा पदर हेठ जान डाल आज कल आम तौर ते खू ते नलके नजर नहीं हो दे आज कल पाणी प्रापत करन लई तूटियां जा ट्यूब बलादी ही वर्तो कीती जन्दी है वड़े वड़े शहरां विच ज्यादा जन्द संख्या दी पाणी समंदी पूर्ती लेई पाईपां पाके नदियां दर्यामा तो पाणी नूँ साफ करके लोकां तक पहुंचाया जन्दा है तुसी आज ये जांच करनी है कि तो अड़े करदे विच जो पाणी वर्ते आजन्दा है वो कित्थों आँदा है वो टूटी तो आ रहा है जा समर्सिवल मोटर तो आ रहा है आओ देखिए के असी रुजाना जिंद्गी दे विच पानी दी वर्तों कित्थे कित्थे करते हैं बच्चे ओ पानी सिर्फ जियुंदे रहले ही जुरूरी नहीं सब गों असी रुजाना जिंदगी दे दोरान अपनियां बहुत वारी," बहुत सारी हैं, केरे आवा लई पाणी दे निर्वर हूं। असी पाणि दी किरे लू कमा लई, खेती वड़ी लई अते उद्योगा लई कर दे हूं। क्रेलू कमा विच्छामल है बुर्ष करना नहां उना कपड़े तो उना करांदी सफाई करनी आठा गुनना आद तुसी भी देखो कि जदो तुसी स्वेरे उठ देयां तब पानी दी वर्तों तो अपना देन जड़ाया वो शुरू करते हैं सब तो पहला असी उठके पानी पिन देयां फेर असी ब्रश कर देयां नहां देयां तुसी अपने माता जी नू कपड़े तो उन्दे होए भी ते करदी सफाई कर दे होए भी देख्या होगेगा पानी दी वर्तों फसला लई ते उद्जोगा विच भी बहुतात विच कीती जन्दी है फसला ते द्रक मीदे पानी तो भी अपनी पूर्ती कर लेंदे हैं पर फसला नू लोडींदा पानी ने रंतरता नाड देन ते ही वदिया पैदावार प्रापत होंदी है पाउद्या ते फसला नू परकाज संसलेशन समे अपना पोजन बनाओ लें पानी दी लोड फुन्दी है तर्ती विचों खनेज लेंड समे ते पाउद्य अंदर पदार थां दे इक थां तो दूजे थां तो परिवेहन समे वी पानी दी एहम पुमी का फुन्दी है पाव पौदे दे अंदर पदार थां दा इक थां तो दूजी थां ते जाना ओ पानी दी मदद दे नार ही संबब हुन्दा है इस तो लावा उद्योगा विच भी पानी दी बहुत वर्तों हुन्दी है सगों जैदा तर कार खानने भी नदियां दर्यामा दे नेडे ही बनाए जन्दे है उद्योगा दे फोकट पदार थां नूँ भी इना पानी दे सोम्या विच बहाँ आद ता जन्दा है फैक्टरियां दी रहन खूंदनू जदो बिना सोदे ही नदियां दर्यामा विच पाया जन्दा है ता इस नाल पानी जहरीला हो जन्दा है जिस नाल वहती वारी पानी विच ले जीव जीमे मच्छियां आद मर जन्दियां हाँ तुसी बहुत वार अखवारां विच एक ख़वरां पढ़ियां होन गियां के कई वार कई दर्यामा दे विच उपरली सता ते ब्यंत मातरा दे विच मर यां हो यां मच्छियां पायां जन्दियां हाँ तो उस्दा इही कारण है कि जो फेक्टरियां ते कार खानेया दी रहन्द खूंद दर्यामा दे विच बहाद ती जन्दी है जदो ओ जानवर इस जहरीले पानी नु निगल दे हन जा उना पदार्था नो निगल जन्दे हन तो ओ मर जन्दे हन पानी विच मिड़ी इस जहर नाव तर्ती हेटला पानी भी गंदला हो जन्दा है ते मनुखा विच भी कई तरानिया बिमारियां पैदा करदा है पानी साधेले क्यों ज रूड़ी है आओ इजे पिछले कारणा नू जानू पहला है संजीवां विच होन वालियां रसाइनिक कर्यामा जिनानू जैव रसाइनिक कर्यामा केहा जन्दा है उना लेई पानी लोडीन्दा है संजीवां तो इथे पाव पौदे अते जन्तुआं दो मातों है पाव उना दे सरीर दे विच जनियावी रसाइने कर्यामा हुंदिया हन उना दे होन दे लेई पाणी जुरूरी हंदा है दूजा है पाचन दुरान पाणी एक मद्यम्दा काम करदा है बचो ज़दों भी सरीर दे विच खादा होया पोजन पचदा है ता उस दे लेई पाणी ने एक मद्यम्दा कम करना हुंदा है पाणी दी गैर मौजूद्गी दे विच पाचन औखा होजन्दा है परिवेहन दा अर्थ इथे ए है के शरीर दे अंदर लेई पाणी नूँ इक थां तों दुजी थां ते लेके जाना उस दे विच पाणी दी जरूरत बहुत एहम है शरीर दे तापमान नू निजंतरित करण विच मद्यकार है सब तो जुरूरी पॉइंट ये याद करना के पानी सरीर दे तापमानू निजंतरित करंदे विच सहायता करदा है गर्मिया विच सानू जदो पसीना होंदा है ओस पसीने दे वाश्पी करंदे नाड शरीर नू गर्मी विच भी छंडक मिल दी है तो ये ओ पॉइंट अपान सिखे ने जितो सानू ये पता लगदा है कि पानी साड़े ले क्यों जरूरी है इसलिए सानू पूरे देंदे दुरान थोड़े थोड़े समय वाग साफ ते स्वश पानी पीन दे रहना चाहिएगा है ताँ कि असी तांदरुस्त रहिए बचे वाओ एक बहुत ही रौचक ताथवारे जानी कि किसे वर्तन विच रख्या हुया पानी कुझ दिना वाद लोप हो जन्दा है उँ किते चला जन्दा है आओ एनू विज्यानक अदार दे नार समझ दे आ पानी दा परे हुए ग्लास नू असी कुझ दिन प्यार एन देए ते कुझ दिना वाद जो दो देखिए ता असी की देख देए कि उस दे विच पानी दा पदर काट जान्दा है ता साड़े तुमाग विच प्रेशन होदा है कि उपानी किते गया ता वच्चे ओ थाड़ा जवाब की हुएगा असी कमांगे पानी दा वाश्पी करन हो गया सो होन असी एक याद रखणी है गल कि किसे वी वर्तन विच पेया होया पानी दा पदर कुझ दिना वाद काट जान्दा है ता उस दे पिछे वाश्पी करन दी विदी कम कर दी है पाश्पी करन नो समझन ले आओ एक किरिया देख देया पानी इनू किसे वर्तन विच पाके जदो असी गरम कर देया ता उस दे वाश्प बनन लग दे है एक रिया तुसी आम अपने कारदीर सोईदे विच देखी होएगी जदो तो अडे माता जी पानी इनू गरम कर देहन उनू वाडा देहन जा चाब ना रहे हुं देहन पानी दे वाश्प उस दी गैस अवस्था है पानी तो उस दे वाश्प बनन दे लेई ता पूर जा दी लोड हुं दी है जिमें चित्तर विच भी असी देख रहे हैं के पानी देव जाल वाश्प साननू नजर आ रहे हन इस जादा मातरा विच उस विले नजरों दे हन जदो असीस नू ता पूर्जा दे रहे हैं इसे तरह फर्षते डुलेया हुया पानी कुछ समेवाद सुक जानदा है तो ओके तुपे रखे कपड़े सुक जानदे हैं ता इना दो माँ के रयामादे पिछे की कारण है ता साड़ा उत्तर हुएगा वाश्पी करण असी ये सिख्या QUE वाश्पी करण दे लई ताप ज्रूरी है ता इना दोमा के रयामादे विच ताप कित्थों आया तो आसी याद रखना है कि फर्ष तो पानी दा सुकना जान तो ते हुए कपड़या दा सुकना वाश्पी करन दी विदी नाल होया है ते इस वाश्पी करन दी विदी लेई ताप वातावरण विचों मिले आ है वाश्पी करन दी किरिया सूरज दी तो पदे नाड तेज हो जान दी है देन दे समें सूरज दियां करना समूंदरां नदियां चीलां अते तलाबां दे परे पानी ते पेंदियां हाँ इस दे सिटे वजों इना सार्यां दा पानी लगातार जल वाश्पां विच बदल दा रेंदा है इत्थे एवी याद रखना चाहिदा है कि पानी दा वाश्पी करने बहुत तीमी पर किरिया है जी में असी पहला गल कीती है कि असी किसे वर्तन दे विच पानी पाके रख दे ये ता उस दे पदर दे विच वाश्पी करन होन दे नाड एकदम कमी नहीं हो दी एक कमी सानू कुछ दिना वाज नजर आए इसे कारण किसे वाल्टी जांक टोरी विच प्या होया पानी बहुत ही हौली हौली कटदा है एकदम नहीं वाश्पी करन नों तेज करन दे ले ज्यादा ताप दी लोड होन दी है सो फर्षदा सुक्णा जयांत होते हौए कपड़ेयां दा सुक्णा इस तो अलावा साड़े आळे द्वाले होर भी बहुत सारीयां किर्यामा हान जिना दे विच वाश्पी करन हो रहा है तो सारे ही बच्चेयां ने इसनों समझ के उना किर्यामान नों समझना है ते अपनी कापी ते नोट करना है कि इस तो अलावा साड़े आले द्वाले होर किना किना थामा ते वाश्पी करन हो रहा है वाश्पी करन वारे जानन तो वाद आओ एक खोर महतपूरण किर्या वारे जानिये जिसनों संग्णन किया जान्दा है संग्णन नों जानन ले आओ एक किर्या करिये असी एक गलास लमांगे जिस दी वहरली सता विलकुल साफ ते सुकी होई उस दे विच पानी पाके कुछ वर्फ दे टुकडे पामागे तक कुछ समय वाद की देख देया कि गलास दी वहरी सता ते पानी दिया बुंदा नजराओं लग दिया ये पानी दिया बुंदा पित्थो आईया मचोई किरिया असी सैस्वा गर्मिया दे विच देख देयां जो तो गर्मिया दे विच असी निम्बू पानी दे विच वर्फ पाके पिन देयां उस में ले असी ते आनल दिखी तक गलास दे वार बहुत सारी बुंदा नजराओं दिया तो साथे दमाग दे विच ये प्रेशन आउदा है कि की वो पानी दा गलास लीग कर रहा सी जे नहीं लीग कर रहा सी तो पानी दिया बुंदा कि थो आईया तो होन तुसी आपने जहन दे विच ए गल समझ लेनी है कि ए पानी दियां भूंता संग्णन विदी करके आया है आओ इधा कारण जान दे कि ग्लास विचले ठंडे पानी दे कारण बाहरी सता दे नाड़ वाली हवा भी ठंडी हो जान दी है जिस दा तापमान का टन कारण जो हवा विचले जलवाशब हन ओ ग्लास दी सता दे संग्णित हो जानते हैं असी वाशपी करण वाली करेया दे विच जाने हैं कि पानी तो उस दे जलवाशब उदो वन दे हन जदो ओ ताप प्रापत करता है ति होनसी ये जान लिया कि जदो तापमान काटदा है ताप ओ यलवाशब जो गैस वस्था दे विच सन ओ मुड़के तरल वस्था दे विच आ जान दे हैं तो यही असी ये थे याद रखना कि यलवाशब दा तरल पानी दे विच वदलना संग्णन अखबाउंदा है बच्चों असी जदों भी उपर वालनू नीले असमान वाल देख देयां तस आनू वदल नजरोंदे हैं आओ अज जान देयां कि ए वदल बन दे कीमे हैं बदलानू बनन वाली पर किरिया ले वाशबी करन ते संग्णन अनू समझना बहुत जरूरी है जो असी पिछे जान चुके हैं संखेब दे विच देख देयां कि ए दोनों के रियामा एक दुझे दे उल्ट हन वाशबी करन के रिया दे विच तरल पानी जल वाशबान दे विच बदल दा है स्वाव हुन जान देयां के वद्रादे विच दे विच देख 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 यह वाशब हलके होन कारण उप्पर वलनू उठदे हां। इत्थे एक गल्व याद रखनवाली है कि जीमें जीमें असी उप्पर वलनू उठदे हां, पाव उचाई वलनू वद्दे हां, तद आपमान कटन लग पेंदा है। इसलिए जेडी हवा गर्म होके हलकी होन कारण उप्पर वलनू उठदी है, ओ उपर जाकी ठंडी होन लग दी है। शिटे बजों उचाई दे जाकी हवा इन्नी ठंडी हो जान दी है कि इस विचले यलवाशब संगरित होन लग दे हां। पाव गैसी वस्थातों तर्ल वस्था दे विच वदलन लग पेंदे हैं। इस नाल हवा विच बहुत ही छोटिया छोटिया पानी दिया बुंदा लटकन लग पेंदी हैं। ये तैरदिया होईया बुंदा ही साननों वदलन दे रूब विच दखाई देंदी हैं। ये छोटिया छोटिया पानी दिया बुंदा आपस विच मिलके पारिया हो जान दियां। ते हेठा तर्तिवल दिगन लग पेंदी हैं। इना डिख दिया पानी दिया बुंदा नूं ही असी मी पेंदा कहन दे हैं। सो बदल बनन दी पर किरिया विच वाश भी करन ते संगनन दो में ही किरिया मा दिखनू मिल दियां। बचे वाओ महत्तव पूरण जल चक्कर दे वारे विच जाने। तुसी जान दे हो कि पहाडां दे उपर वर्फ जम्मी हुंती है। जो सूरज दी गर्मी दे नाग पिगल दी है। वर्फ पिगल के जो पानी बनदा है वो द्रियामा नदिया राही समुंदर दे विच चला जानदा है। जदो मी पेंदा है ओ पानी नदियां दरियामा राही वह जानदा है। मी दे पानी दा कुझ हिस्सा पूमी द्वारा भी सोख ले जानदा है। जो पूमी गत पानी विच जा मिल ला है। पूमी हेटले पानी नूँ असी ट्यूब बेला राही वहर कड के अपनी वर्तों विच लेउंदे है। एस पानी नूँ ही असी करांदे विच भी वर्त देयां ते खेतां दे विच सिंजाईले भी वर्त जानदा है। पानी दे सोमे जिमे नदियां दर्यामा ते समुंदरातों सूरई दी गर्मी दे नाल वाश्पी करन हुंदा रहनदा है। पानी जल वाश्प दे रूप विच गैस अवस्था विच उपर उठन लगदा है। जिमे असी पहला पड़ेया है कि जिमे जिमे असी उपर उचाईवल वादेयां ता ताफवान कठन लगदा है। जिस कारण है जल वाश्प संगनित होके पानी दियां छोटियां छोटियां भूंदा दा रूप लेलें दे हैं। चोटियां चोटियां बुंदां पारी होके मीद रूबिच तर्ती ते आयंदियां हैं एस मीद पानी दा कुझ पाग मुण़के महा सागरा विच जार आलदा है ते कुझ पाग तर्ती द्वारा सोख लेया जंदा है पानी दे इस तरह दे चक्कर नो जल चक्कर किया जन्दा है ए पर किरिया लगातार चल दी रेंदी है सो बच्चो जल चक्कर दे विच असी ए जानेया कि की में तर्ती ते मौयूद पानी दे सुमया तों पानी वाशब होके उपर जन्दा है ते फिर संग्णन दी अवस्थादे नाड बुंदापारियां होके मीवन के खेठाओं दियां इस तना पानी दाए चक्कर नरंतर जारी रेंदा है पानी दी संबाढ बच्यों प्रिथ्वी ते पामें दो तेहाई हिस्सा पानी है बड़े बड़े महासागर पानी नाड परे पेह हैं पर इस पानी नो असी सिद्धे रूब विच पीन लई नहीं वर्त तकते पीन योग पानी दी मतरा तरती थे बहुत कट है असी पीन लई पानी ताजे पानी दे सुमयां तो ले सकते हैं जा पुमीगत पानी नो पीन लई वर्त देयां जिमें असी जानेयां के असी ट्यूबला दे नाड पुमीगत पानी नो अपने वर्तों विच ले ओन लई कट देयां पर बहुत जादा वर्तों दे नाड पुमीगत पानी दा पदर कट दा जा रहा है वद दी जन संख्या दियां पानी प्रती लोडा भी वद रही हैं पीन वाले पानी दे सुमय कट रहे हैं तुसी आले द्वाले नजर कुम आके दिखो कि कदे नड के अते खूँ पीन वाले पानी दे मुख सुमय सन सारे ही लोग इना दे उपर ही अपनियां पानी दियां लोडा प्रती निरवर्शन पर आज कल ए खूँ जा नड के सोक चुके हैं इस दा की कारण है तो इस दा कारण इक कोई है कि पानी दी ज्यादा वर्तों दे नाल पूमी हेटला पानी दा पदर हेठा डिग पया है जो के निरंतर कटदा जा रहा है सो इना हालता नूँ देख देयां यह बहुत जरूरी है कि असी पानी दी संबाल करिये पानी दी संबाल असी कारदे वेच भी स्कूल दे वेच भी करिगी जदों पानी दी टूटी चल रही है जेकर सानू लोड है तो असी उनू चुलाईए ते बिना लोड तो असी उनू बंद कर दिये सारे ही वच्चे एस प्रती सुचेत होन ते एस नू अपना फर्ज समझन कि जदों भी पानी दी लोड नहीं है तब पानी नू अजाई नहीं गवोना है चल दी होई पानी दी टूटी नू बंद कर देना है इस देनाल ना सिर्फ अपने ले पानी बचामागे सो और वालियां वेकरियां पीडियां ले भी पानी बचा के रख सकते हैं सो पानी दी वर्तों बहुत ही संजम ते साब दानी देनाल करनी सिखनी है बच्चे वसी जानियां के तर्तीते बहुतात विच पानी मौजूद है पर इस विच पीन वाले पानी दी मात्रा बहुत ही कट है मौजूदा वद रही जन संख्या दियां लूडां पूरा करन ले इस दी मंग लगातार वद रही है इसलिए जुरूरी बन जानदा है सुगों साड़ा सारे अंदा फर्ज बन जानदा है के असी पानी नुँ अजाई नाग वाईए सुगों इस अमरत दी संबाल करें क्योंकि ये पानी करके ही साड़ा जीवन सुरक्यत है तर्थी हेटले पानी दी संबाल दे नाल नाल सान नु यतन करने चाहिए देया के असी मीदे पानी दी भी संबाल करें जी मैं तुसी चितर विच देख रहे हैं क्योंकि मीदे पानी नु एकठा करके असी अपनियां के लोडां दी पूर्टी कर सकते हैं ते पीन वाई पानी नु संबाल सकते हैं जदो मीदे पैंदा है तै इस दा कुछ पाग नदियां द र्यामा ते समुद्रा विच मिल जाणादा है ते कुझ पाग तर्ती दे द्वारा सोख लेया जन्दा है शाथ उतले मीदे पाणी नूँ पाइप दे जरीए ठेठा रखे हुए टैंक विच स्टोर कीता जा सकता है जी में के तस्वीर वेच भी नजर आ रहा है इस टैंक विच स्टोर कीते पाणी नूँ अथीन और यानना केई जगाते वर्तों कर सकते है टैंक विचले पाणी नूँ फिल्टर करके भी काम विचले आया जा सकता है ये पाणी कर विच लगाये हुए पौद्या नूँ देन लई वर्ते आ जा सकता है इस्तो इलावा तर्ती दे अंदर तक पाईप राहीं दाखल करवाखे पूमीगत पानी दे पद्दर नो वदाउन दे वेच भी सहायता मिल सकती है सुबचों उमीद कर दे हैं कि आज असी पानी वारे पानी दी संबाड वारे जो कुछ भी जाने हैं उसनों तुसी चंगे तरीके नाड समझ लेया है तन वाद